हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अंदर हम बताएंगे, ये देखिए इस तरीके से अगर आपको लिखा आ रहा था mobile number is already registered registration करते समय, और जब हम हमारा जो है आईडी और पासवर्ड फॉरगेट करते हैं इस पेज से हम यहाँ से बैक जाएंगे। तो यहाँ पे जैसे हम फॉरगेट अकाउंट डिटेल्स पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से हमें सामने आता है। हम यहाँ पे हमारी आ, जो ईमेल एड्रेस है वो डाल देते हैं और यहाँ पे कैप्चर डालने के बाद नेक्स्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक और एरर आती है कि जिसमें लिखा आता है account recovered being account recovered is not verified, मतलब हमारा अकाउंट जो है वेरीफाइड नहीं है, इस वजह से हम आपका अकाउंट जो है फॉरगेट आईडी अकाउंट पासवर्ड नहीं कर पाएंगे। तो अब इसको आप ठीक कैसे करोगे और इसका सोल्यूशन क्या है वही हम इस वीडियो में जानेंगे। तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसके लिए आपको अपने जो IRCTC ऐप है मतलब उसके थ्रू आपको एक जो है ईमेल करनी होती है IRCTC टीम को। तो उसके लिए आप यहाँ पे देखेंगे बैक की ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको जो है नीचे इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो आप मोर के ऑप्शन पर चले जाएंगे और मोर पे जाने के बाद यहाँ पे लिखा है कॉन्टैक्ट अस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपको जो है आ जाएगा ये, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से पेज आ जाएगा। ये थोड़ा सा अलग पेज हमें देखने को मिल रहा है, बट इस तरीके से हमें जो है पेज मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस पेज के थ्रू आपको एक ईमेल एड्रेस ले लेनी है, ठीक है। मैं आपको ईमेल एड्रेस बताता हूँ। तो वो इस ईमेल एड्रेस के ऊपर आपको जो है एक मेल भेजनी होगी और मेल भेजने के बाद आपका जो है IRCTC जो ऐप है आ, मतलब आपका आईडी है उसको जो है सही कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, तो यहाँ पे हमें जो ऑप्शन है वो यहाँ पे मिलती है। देखिए जनरल इन्फॉर्मेशन में आई टिकट और ई टिकट्स के जस्ट नीचे है care at the rate I R C T C. फिलहाल यहाँ पे एट लिखा है, डॉट लिखा है, मतलब ये जो है राइटिंग आई है, तो ये थोड़े ऐप की प्रॉब्लम हो सकती है। मैं वापस यहाँ पे इसके अंदर आपको जाकर दिखाता हूँ, तो ये भी इसी टाइप से आ रहा है। तो आपको करना है यहाँ पे एक ही नंबर पर जनरल इन्फॉर्मेशन में केयर एट ये जो लिखा है इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा, इस तरीके से आ जाएगा ये आपका मेल वगैरह। आपका कुछ यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे सब्जेक्ट में लिखना है आई फॉरगेट, ठीक है, यूज़र नेम और पासवर्ड। तो यहाँ पे इस तरीके से लिखिए एंड पासवर्ड। तो आ, इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, अपनी हिंदी भाषा में भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन लिखनी है, सर आ, हमने IRCTC की अकाउंट बनाई थी लेकिन हम जो है आईडी और उसका यूज़र नेम और पासवर्ड भूल चुके हैं। जब हम फॉरगेट करने जाते हैं तो जो है एरर आ रही है उसकी एक स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे लगाएंगे, अपनी स्क्रीनशॉट ले लेनी है और यहाँ पे जो तो इस तरीके का आइकन है इसके ऊपर क्लिक करके अटैच फाइल में चले जाना है और जो भी आपने स्क्रीनशॉट ली थी उसको यहाँ पे लगा देना है। और यहाँ पे आपको एक दो चीज़ें और देनी है, जैसे आपका रजिस्टर्ड mobile number यहाँ पे आपको देनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल एड्रेस भी ऐड कर देनी है, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है और एक और चीज़ आपको यहाँ पे देनी है, अपना जो है कस्टमर केयर नंबर यहाँ पे दे देना है। ये कस्टमर केयर नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो इसको भी आपको यहाँ पे दे देना है। और उसके बाद आपको ईमेल भेज देनी है। अगले 48 आवर्स के अंदर, यानी कि 24 से 48 दो दिनों के अंदर आपको जो है मेल आ जाएगी और उसमें आपको पूरा प्रोसेस बताया जाएगा।
या फिर आप डायरेक्टली कस्टमर केयर को कॉल भी कर सकते हैं। IRCTC की कस्टमर केयर को कॉल भी होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।